दोस्तों, ज़िंदगी में अंधकार तब अधिक चढ़ता है जब आदमी शिक्षा को छोड़ अज्ञानता की ओर बढ़ता है। दोस्तों, इस सीखने की कड़ी में आज हम लोग जानेंगे कि अगर हमारे जमाबंदी में अंचल स्तर से किसी भी प्रकार से अगर कोई छेड़छाड़ हो रही हो तो हमें एसएमएस के माध्यम से कैसे हमें उसकी सूचना मिल सके। तो दोस्तों, मेरा ये video पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इस प्रकार का इन्फॉर्मेटिव video दोस्तों सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए दोस्तों, सीखते हैं कैसे हम लोग sms alert को शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं, हम लोग लैपटॉप स्क्रीन पे आ गए हैं। आप अपने लैपटॉप या मोबाइल में गूगल क्रोम को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ सर्च में लिखेंगे बिहार भूमि। जैसे ही बिहार भूमि पे क्लिक करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा, जिसमें बहुत सारा लिंक आपको दिखेगा, जिसमें सबसे ऊपर दिख रहा है Bihar Bhumi dot Bihar dot G O V dot in. इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार का ये साइट आपको सामने आ जाएगा। इसको स्क्रॉल करेंगे नीचे अपने मोबाइल में, अगर आप मोबाइल से ओपन कर रहे हैं उसको ऊपर की ओर करेंगे, सबसे नीचे सेकेंड नंबर पे आपको sms alert सेवा प्राप्त करें, ये आपको दिख रहा है। इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक नया लॉगिन ऑनलाइन सर्विस का ये खुल जाएगा पेज। उस पर आपको दिखाएगा कि सिटीजन पे पहले से क्लिक है, इसी पे रहने देना है। इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद कैप्चा फिल करना है, साइन इन करना है। अगर आप पहले से इस पर रजिस्टर नहीं है तो आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों इसमें कुछ आपका पर्सनल डिटेल और एड्रेस डिटेल पूछता है। पर्सनल डिटेल में आपका name, date of birth, gender, category, Aadhaar number, mobile number, alternative mobile number, relation with alternative mobile number और ईमेल, ये आपको अपना पर्सनल डिटेल में डालना है। उसके बाद एड्रेस डिटेल में एड्रेस, टाउन, सिटी या विलेज जो आपका शहर का नाम हो, डिस्ट्रिक्ट जो आपका जिला का नाम हो, स्टेट, पिन कोड और ये कैप्चा डाल के आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। तो दोस्तों मैंने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है, तो इस पर वापस आके फिर से हम लोग लॉगिन करते हैं। चलिए दोस्तों लॉगिन करते हैं। जैसे आप लॉगिन करते हैं दोस्तों, आपके मोबाइल पे ये दिखा रहा है एक ओटीपी जाएगा जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा। उसके बाद यहाँ आपको ओटीपी डालना है। तो दोस्तों इसमें आपको ओटीपी जो आपके मोबाइल में गया होगा वो आपको यहाँ फिल करना है। उसके बाद आपको कंफर्म करना है। जैसे ही आप फिल करते हैं वो साइट जो पहले खुला था फिर से आपका आपके लॉगिन आईडी से खुल जाएगा। जैसे आप देख पा रहे होइएगा दोस्तों, ये मेरा ओपन हो चुका हुआ है, मेरा नाम यहाँ दिखा रहा है। आपको यहाँ sms alert सेवा प्राप्त करें, पुनः इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपसे पूछेगा आप किस जिला के लिए आप sms alert सेवा चाहते हैं, तो आप अपना जो हाँ जहाँ आपका जमाबंदी हो उसको क्लिक करेंगे।
उसके बाद अंचल का नाम चुनेंगे जो आपका अंचल होगा। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपको अपना पंचायत जो होता है वो पंचायत चूज करना है। उसके बाद आपको अपना मौजा चूज करना है। जैसे ये सब सेलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद आपको दोस्तों वर्तमान भाग और पृष्ठ संख्या डालना है। तो वर्तमान भाग और पृष्ठ संख्या दोस्तों आपके जमाबंदी जब आप ऑनलाइन खोलेंगे तो सबसे ऊपर में ये लिखा हुआ रहता है वर्तमान भाग और पृष्ठ संख्या। तो जिस जमाबंदी का आपको डालना है वो जमाबंदी का आप वर्तमान भाग और पृष्ठ संख्या वहाँ अंकित करेंगे। तो हम लोग यहाँ डालते हैं और उसके बाद सर्च पे क्लिक कर देंगे। सर्च होने के बाद नीचे उस वर्तमान भाग और पृष्ठ से जितने भी रैयत होंगे उनका नाम दिखाई देगा। इसमें जो आपका जमाबंदी हो आप उस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं इस प्रकार का आपका सारा चीज़ आ जाएगा कि आपका खाता क्या है, खिसरा क्या है, रकबा कितना है, और बगल में एक चेक बॉक्स इस प्रकार का दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही चेक ऑल बॉक्स पर क्लिक करके प्रोसीड करेंगे तो आपको एक फिर से ओटीपी आपके मोबाइल पे जाएगा। उसके बाद यहाँ आप ओटीपी डालेंगे और जैसे ओटीपी डाल के आप सबमिट करेंगे आपको आपके जमाबंदी में आपका sms alert सेवा शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये मेरा video कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें और video को लाइक ज़रूर करें। आपके एक लाइक से दोस्तों मुझे बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है, ताकि इस प्रकार का इंफॉर्मेटिव video दोस्तों आप लोगों के लिए हमेशा मैं बनाता रहूँ। तो दोस्तों मिलते हैं Smart Bhaiya के एक नए video में, तब तक के लिए जय हिंद।